अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, कुछ चीज़ों का दौर कभी खत्म नहीं होता। पुराने समय से आज के आधुनिक समय तक में भी ये चीज़ें ठीक वैसे ही इस्तेमाल की जाती है जैसे कि पहले होती थी। इन्हीं चीज़ों की लिस्ट में से एक है महिलाओं द्वारा आभूषण के तौर पर पहने जाने वाली चूड़ियाँ। ये गोल आकार चूड़ियाँ या कंगन हमेशा से ही स्त्रियों की सुंदरता को बढ़ाते आ रहे हैं, चाहे वो हाल ही में जन्मी नन्ही सी गुड़िया हो या फिर सफ़ेद बालों वाली बुज़ुर्ग महिला, सभी को चूड़ियाँ पहनने का रिवाज है। दोस्तों, कुछ धर्मों में तो बच्ची के जन्म के साथ ही उसे शगुन के नाम पर चांदी के कंगन पहनाए जाते हैं। ये चूड़ियाँ नवविवाहित स्त्री के श्रृंगार को भी बढ़ाने के काम आती है। शादी के बाद तो जैसे इन्हें पहनना ज़रूरत सा हो जाता है, चाहे वो प्राचीन समय की बात हो या आज का आधुनिक युग, जहाँ भारत जैसे सांस्कृतिक देश में भी महिलाएँ पश्चिमी सभ्यता को अपनाते हुए मॉडर्न हो गई है। लेकिन फिर भी इन मॉडर्न महिलाओं द्वारा भी पारंपरिक रूप से चूड़ियाँ पहनी जाती है। केवल परंपराओं के लिए ही नहीं, इसे फ़ैशन का नाम देते हुए भी अलग अलग डिज़ाइन या अलग अलग तरह की चूड़ियाँ पहनी जाती है, जो प्राचीन भारत की चूड़ियों की झलक कतई नहीं देती। खैर, चूड़ियाँ चाहे कैसी भी हो, किसी भी आकार की हो, अंत में तो वो स्त्री के श्रृंगार को बढ़ाने का काम ही करती है। लेकिन इन चूड़ियों से जुड़े कितने ही तथ्य से हम अनजान हैं। बेशक हम चूड़ियों का परंपरागत आधार जानते होंगे, लेकिन इसके अलावा इन्हें पहनने के कई सारे वैज्ञानिक कारण भी है। ये चूड़ियाँ किसी धातु से यानी कि प्लास्टिक, मेटल, ग्लास इत्यादि जिससे भी बनाई जाती है, इन सभी चूड़ियों का अपना सांस्कृतिक और वैज्ञानिक कारण है। लेकिन सबसे पहले एक नज़र डालते हैं प्रत्येक धर्म में चूड़ियाँ पहनने का क्या रिवाज है और इसके पीछे क्या कारण दिया जाता है। सबसे पहले चूड़ियों का महत्वपूर्ण संदर्भ अगर किसी से जोड़ा जाता है तो वो है शादीशुदा स्त्रियाँ। एक विवाहित स्त्री के लिए चूड़ियाँ केवल एकमात्र श्रृंगार की वस्तु या फिर आभूषण नहीं है, बल्कि इसके पीछे कई सारे कारण है। शादी के बाद स्त्रियों को सोने से बने कंगनों से अधिक कांच की चूड़ियाँ पहनने को कहा जाता है। मान्यता है कि कांच की चूड़ियाँ पहनने से स्त्री के पति और बेटे का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। ये मान्यता कुछ धर्मों में इतनी गहरी है कि चूड़ियाँ बदलते समय भी स्त्रियाँ इस तरीके से चूड़ियाँ उतारती है कि उनके हाथ खाली ना रहे, कम से कम उसमें एक चूड़ी अवश्य ही रहे। भारत में चूड़ियाँ पहनने का रिवाज शायद इतना पुराना है जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता।
ऐसा माना जाता है कि ये परंपरा देवी देवताओं के युग से चली आ रही है। इसलिए तो हिंदू धर्म की सभी देवियों की तस्वीर और मूर्तियों में उन्हें चूड़ी पहने हुए दिखाया जाता है। अब जब धार्मिक रूप से ये प्रचलन इतना गहरा है तो लोग तो इसे अपनाएँगे ही। हिंदू धर्म के अलावा अन्य भी कई धर्मों और भारतीय क्षेत्रों में चूड़ियाँ पहनने का अपना ही रिवाज है। पंजाब में शादी के समय दुल्हन द्वारा लाल रंग की चूड़ियाँ, जिन्हें चूड़ा कहा जाता है, वो पहना जाता है। ये चूड़ा पहनना बेहद ज़रूरी माना जाता है, क्योंकि ये उनके सुहाग की निशानी होती है। शादी में खास रूप से एक रस्म है। रस्म के दौरान ये चूड़ा पहनाया जाता है और उसे एक बार पहनने के बाद अगले 40 दिनों तक उतारा नहीं जाता। या तो 40 दिन या कई लोगों के यहाँ पर प्रथा है कि एक साल तक इसे नहीं उतारना है। आपके घर में जो भी प्रथा है, उस अनुसार आप इससे चूड़े को पहनते हैं। कई लोग एक साल तक पहनते हैं और कई लोग केवल 40 दिन तक इसे पहनते हैं। 40 दिन पूरे होने पर स्त्री चाहे तो इसे उतार सकती है या फिर कुछ दिन और भी पहन सकती है। पंजाब से बिल्कुल ही विपरीत दिशा में पड़ने वाले क्षेत्र पश्चिम बंगाल में आपको चूड़ियों का एक अलग ही रूप दिखाई देगा। यहाँ दो खास प्रकार की चूड़ियाँ पहनी जाती हैं, जिसे शाखा और पोला कहते हैं। शाखा का रंग सफ़ेद होता है और पोला का लाल। यह आमतौर से लाख से बनी चूड़ियाँ होती है, जिन्हें किसी सोने के कंगन से भी अधिक महत्व प्रदान किया जाता है। चूड़ियाँ किसी भी धातु से बनी हो, लेकिन अंत में वो हाथों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए ही उपयोगी है। लेकिन क्या कारण केवल इतना ही है? शायद नहीं, क्योंकि वैज्ञानिक दृष्टि से चूड़ियाँ जिस धातु से बनी होती है, उसका उसे पहनने वाली महिला के आसपास के वातावरण और स्वयं उसके स्वास्थ्य पर भी बराबर का असर होता है। उदाहरण के लिए ऐसा माना जाता है कि प्लास्टिक का उपयोग करके बनाई गई चूड़ियाँ रज तम प्रभाव वाली होती हैं। ये चूड़ियाँ वातावरण में से नकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर खींचती है। इसलिए डॉक्टरों का मानना है कि प्लास्टिक से बनी हुई चूड़ियाँ पहनने से स्त्री के विभिन्न शारीरिक अंगों पर एक अलग सा दबाव बनता है। वो कई बार बीमार भी महसूस करती है, लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत है कांच से बनी हुई चूड़ियाँ। साइंस का मानना है कि कांच की चूड़ियों की आवाज़ से आसपास की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। इतना ही नहीं, हिंदू धर्म में कांच की चूड़ियों को सात्विक भी माना जाता है। कांच की चूड़ियों को कुछ खास रंगों से भी जोड़ा जाता है। नवविवाहित स्त्रियों को हरे रंग की कांच की चूड़ियाँ पहनने के लिए कहा जाता है। ये हरा रंग एक पेड़ की हरी पत्तियों की तरह ही अपनी छांव से खुशहाली प्रदान करता है। साथ ही ये रंग उस महिला को देवी के रूप से भी जोड़ता है।
हरे रंग के अलावा लाल रंग की कांच की चूड़ियां पहनने का भी विधान भारत में शामिल है। ये रंग उस स्त्री को आदि शक्ति से जोड़ता है। चूड़ियों के लाल रंग में भी कई प्रकार के रंग होते हैं, जैसे कि गहरा लाल, हल्का लाल, रक्त के समान लाल आदि। इन सभी रंगों का अपना महत्व है। रंगों के अलावा एक स्त्री द्वारा कितनी चूड़ियां पहनी जानी चाहिए, इसके पीछे भी विभिन्न कारण दिए गए हैं। अगर तीन या इनसे कम चूड़ियां पहनी जाए तो ये उस स्त्री में शक्ति का प्रवाह लाती है। आमतौर पर इतनी कम चूड़ियां एक अविवाहित कन्या द्वारा ही धारण की जाती है। ऐसी मान्यता है कि ये दो से तीन चूड़ियां ही उस कन्या में शक्ति का संचार कर उसे मानसिक और शारीरिक रूप से ताकतवर बनाती है। लेकिन जब ये चूड़ियां ज्यादा संख्या में हो तो इसका महत्व कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। साइंस का भी मानना है कि जब स्त्री के दोनों हाथों में काफी सारी चूड़ियां पहनी जाती है तो ये खास प्रकार की ऊर्जा पैदा करती है, जिन्हें धार्मिक संदर्भ से मरक कहा जाता है। ये ऊर्जा उस स्त्री को हर प्रकार की बुरी नजर से बचाकर रखती है। बताए गए सभी तथ्य हमें चूड़ियों की सकारात्मक ऊर्जा की महत्ता समझाती है। इन्हें पहनने का इतना फायदा है, ये तो आपने जान लिया, लेकिन यही चूड़ियां समय आने पर विनाशकारी भी बन सकती है, ये बहुत कम लोग जानते हैं। ऐसा तब होता है जब चूड़ियां टूटती है या फिर उनमें दरार आ जाती है। ऐसी मान्यता है कि चूड़ियों का टूटना उस स्त्री या उससे जुड़े लोगों के लिए एक अशुभ संकेत लेकर आता है, लेकिन साइंस का मानना है कि ये उस स्त्री के आसपास मौजूद साधारण से काफी अधिक मात्रा की नकारात्मक ऊर्जा का परिणाम होता है, जिसके चलते ये ऊर्जा स्त्री के आभूषणों में से सबसे पहले उसकी चूड़ियों पर प्रवाह करती है। चूड़ियों के टूटने के साथ उनमें दरार आ जाती है और इसीलिए ये एस्ट्रोलॉजिकल साइंस के हिसाब से अशुभ माना जाता है। ऐसा होने पर स्त्री को चूड़ियां उतार देने की सलाह दी जाती है। जहां भी वैज्ञानिक दृष्टि से चूड़ियों में दरार आना स्त्री को घेरने वाली नकारात्मक ऊर्जा का परिणाम है, यही ऊर्जा उसकी चूड़ियों के भीतर जगह बनाती है और उन्हें धीरे-धीरे नष्ट करती है। अगर दरार आने पर भी ये चूड़ियां उतारी ना जाए तो ये स्त्री के स्वास्थ्य पर हावी हो सकती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने आपको बताया चूड़ियों का क्या महत्व है, कौन से रंग की चूड़ियां, कितनी चूड़ियां, किस मटेरियल यानी कि किस तरह के धातु की चूड़ियों का उपयोग आप पर किस तरह का प्रभाव डालता है, ये सब बातें हमने आपको इस वीडियो में बताई। साथ ही हमने आपको बताया कि एस्ट्रोलॉजिकल साइंस के हिसाब से भी चूड़ियों का टूटना क्यों बुरा माना जाता है। दोस्तों, हमारे ज्योतिष विज्ञान के अनुसार चूड़ियों का टूटना बुरा माना जाता है और उसका कारण हमने आपको बताया है इस वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।
इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए good bye friends, take care, अलविदा। आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।